हाय एवरीवन, आइए आज के इस वीडियो में हम Bihar state level GK questions आज की इस वीडियो में कवर करेंगे, जो कि आपके बिहार स्टेट लेवल के अलावा सभी competitive Exams के लिए बेनिफिशियल होने वाला है। ओके, ये मेरा Part-9 है। इसी तरह जितने भी पार्ट मैंने कवर किए हैं उन सभी का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट के रूप में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ओके, तो चलिए आज की इस पार्ट को शुरू करते हैं। ओके, पहला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, बिहार में राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? ओके, तो बिहार में जो राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी 1970 ईस्वी में। कब हुई थी? 1970 ईस्वी में बिहार में राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। ओके, नेक्स्ट है, बिहार में जयप्रकाश विश्वविद्यालय स्थित है। कहाँ स्थित है जी? तो बिहार में जयप्रकाश विश्वविद्यालय जो स्थित है ये छपरा जिले में स्थित है, बिहार के छपरा जिले में स्थित है। ओके, नेक्स्ट है, बिहार में महात्मा गांधी सेतु यानी कि महात्मा गांधी पुल किस नदी पर बना हुआ है? तो ये बिहार में गंगा नदी पर बना हुआ है। क्या बना हुआ है? तो महात्मा गांधी सेतु यानी कि महात्मा गांधी पुल बना हुआ है बिहार में, बिहार के गंगा नदी पर। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार राज्य की पहली रेलवे का क्या नाम था? तो बिहार राज्य की, बिहार स्टेट की पहली, पहली जो रेलवे था वो था East India railway. Okay, East India railway जो है बिहार की पहली रेलवे थी। ठीक है, तो option number C correct answer हो जाएगा, East India, India railway. Okay, next है, बिहार के किस शहर में ग्लाइडिंग क्लब है? ग्लाइडिंग क्लब है तो बिहार के पटना शहर में, बिहार की राजधानी पटना में क्या है? ग्लाइडिंग क्लब उपस्थित है। ठीक है, यहाँ पे प्रेजेंट है ग्लाइडिंग क्लब। ओके, पटना में ये स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार में शेर शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो बिहार में शेर शाह, ओके, जो कि एक बहुत बड़ा शासक था, इसका जो मकबरा है ये बिहार के सासाराम नामक स्थान पर स्थित है। ओके, बिहार के सासाराम नामक स्थान पर शेर शाह का मकबरा यहाँ पे प्रेजेंट है। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन है, बिहार में सिगरेट बनाने का कारखाना कहाँ पर है? ओके, तो बिहार में सिगरेट बनाने का जो कारखाना है ये है मुंगेर के दिलवारपुर में। कहाँ है जी? मुंगेर के दिलवारपुर नामक स्थान पर स्थित है। ओके, मुंगेर के दिलवारपुर। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार का सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? तो बिहार का सर्व सबसे ज़्यादा जहाँ वर्षा होती है उस जिला का नाम है किशनगंज। ओके, किशनगंज जिले में सब सर्वाधिक वर्षा होती है बिहार के, बिहार का जिला किशनगंज में। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार में टीन, जो कि एक आप कह सकते हो एक क्या है ये, ये एक एलिमेंट है, एक तत्व है। ठीक है, तो टीन का जो खनिज होता है, मिनरल्स होता है, ये किस जिले से निकाला जाता है? ओके, तो ये निकाला जाता है बिहार के गया जिले से। ओके, नेक्स्ट है, विश्व का सर्वप्रथम लोक लोकतांत्रिक गणराज्य है। विश्व का सर्वप्रथम लोकतांत्रिक गणराज्य कौन सा है जी? तो वो है वज्जी संघ, जो कि वैशाली में है। ओके, वज्जी संघ जो कि वैशाली में है। ठीक है, नेक्स्ट है, सोनपुर नगर किस नदी के तट पर स्थित है? यानी कि सोनपुर नगर किस नदी के किनारा पर स्थित है? तो ये गंडक नदी के तट पर स्थित है। ओके, सोनपुर जो नगर है ये गंडक नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, बिहार में तुर्क शासन का युग शुरू कब हुआ था? तो बिहार में जो तुर्क शासन का युग जो शुरू हुआ था ये हुआ था बारह सौ तीन ईस्वी से। ठीक है, बारह सौ तीन ईस्वी में बिहार में तुर्क शासन का युग जो है शुरू हो गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस काल में हुई थी? नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो हुई थी ये गुप्त काल में हुई थी। ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? गुप्त काल में हो गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है, चीनी यात्री इत्सिंग ने बिहार की यात्रा किस शताब्दी में की थी? ओके, तो ये जो इत्सिंग था ये बिहार की यात्रा किया था सातवीं शताब्दी में। ओके, चीनी यात्री जो कि चीन का रहने वाला था, ओके, इन्होंने सातवीं शताब्दी में जो है बिहार की यात्रा यानी कि ट्रेवल किया था। ठीक है, नेक्स्ट है, बोध गया में पुरातात्विक संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? तो बोध गया में पुरातात्विक संग्रहालय की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। ओके, बिहार में बिहार में पुरातात्विक संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? बोध गया में, बोध गया के बिहार के बोध गया में उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को पुरातात्विक संग्रहालय की स्थापना हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार राज्य में नवादा संग्रहालय की स्थापना कब की गई थी? बिहार राज्य में नवादा संग्रहालय की स्थापना जो हुई थी ये हुई थी उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में नवादा संग्रहालय की स्थापना हुई थी। ओके, नेक्स्ट है, बिहार में Arabic and Persian research institute स्थित है, ये कहाँ स्थित है? तो ये पटना, पटना शहर में स्थित है, बिहार की राजधानी पटना में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट है, मिथिला मिथिला संस्कृत विद्यापीठ बिहार में कहाँ स्थित है? ओके, तो ये बिहार के दरभंगा जिले में स्थित है। ओके, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दरभंगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, बिहार राज्य के वर्तमान राज्यपाल कौन है? ओके, तो आइए इसका आंसर हम लोग यहाँ पे चलते हैं हम लोग गूगल पे। ठीक है, तो देखिए बिहार राज्य के जो वर्तमान है दो हज़ार तेईस में बना था, उनका नाम क्या है? राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। ओके, आर्लेकर। ओके, तो यही जो है दो हज़ार तेईस में बना है, क्या बना है? भारत बिहार के राज्यपाल। ओके, ये क्या है? बिहार के राज्यपाल पर राज्यपाल बने हैं, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, लिखा हुआ भी है बिहार के राज्यपाल। ओके, ये इनका फोटो है। ओके, और यहाँ पे ये बारह फरवरी दो हज़ार तेईस से ये जो है बना है। ठीक है, और इसका जो जो समय है ये कितना से कितना तक है? ये पाँच साल तक ये जो है रहेगा राज्यपाल। ठीक है, तो ये ये आपका हो गया वर्तमान आपके राज्यपाल, ठीक है, बिहार के। ओके, चलिए अब हम लोग देखते हैं next question, question number twenty, Bihar Lok Seva Aayog का अध्यक्ष कौन है? तो आइए इन्हें भी हम गूगल पे सर्च करके यहाँ पे जानते हैं कि वर्तमान में जो है बिहार लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष कौन है, यानी कि चेयरमैन कौन है। ठीक है, आइए देखते हैं। ओके, चलिए यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे चेयरमैन। ओके, यानी कि यानी कि बिहार लोक सेवा आयोग, ठीक है। तो इसके जो अभी जो अध्यक्ष है वो क्या है, श्री आर के महाजन, जो कि आई ए एस है। ओके, चलिए इसी तरह यहाँ पे आप देख सकते हैं और भी मेंबर्स इसमें शामिल है। ओके, चलिए तो इसका चेयरमैन हो गया, अध्यक्ष हो गया आपका श्री आर के महाजन। ओके, चलिए इसकी जो स्थापना हुई थी, ओके, बिहार आयोग सेवा के आयोग की स्थापना जो हुई थी आयोग की, ये हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। ओके, तिहत्तर वर्ष पहले। ओके, चलिए अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ओके, चलिए ये यहाँ तक हो गया क्वेश्चन मेरा कंप्लीट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, बिहार में कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। कब हुई थी? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट है, बोधगया में मगध विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो बोधगया में मगध विश्वविद्यालय की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। कब हुई थी? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में हुई थी, ठीक है। बिहार राज्य के किस स्थान पर देश का सबसे बड़ा पशु मेला लगता है? तो वो है सोनपुर का मेला, जो कि सोनपुर में ही लगता है, ठीक है। तो बिहार के सोनपुर में लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार में रेल की शुरुआत कब हुई थी? तो ये हुई थी अठारह सौ साठ से बासठ के अंतराल में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, पाटलिपुत्र के किले का निर्माण किस शासक ने करवाया था? ओके, तो पाटलिपुत्र के किले का निर्माण जो करवाया था ये अजात शत्रु, अजात शत्रु शासक ने करवाया था। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, शेर खां का वास्तविक नाम क्या था? तो शेर खां का वास्तविक नाम था फरीद। ओके, फरीद इसका वास्तविक नाम था, ठीक है, यानी कि फरीद खां भी आप कह सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार में कहाँ पर एकमात्र तेल शोधक कारखाना है? तो बिहार के बरौनी में, ठीक है, बिहार के बरौनी में एकमात्र तेल शोधक कारखाना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन है? तो वो है राबड़ी देवी, जो कि लालू, लालू यादव की पत्नी है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैंने ओके जीके क्वेश्चंस मैंने बिहार स्टेट लेवल मैंने देखे हैं, जो कि सभी competitive Exams के लिए बेनिफिशियल होने वाला है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay so.